गुड मॉर्निंग दोस्तों, मैं अजय कुमार वाराणसी उत्तर प्रदेश से आपके अपने चैनल Nav Shikshan पर स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज मुझे काफ़ी दिक्कत हो रही थी जब मैं Udise plus अपने स्कूल का भर रहा था, तो कई चीज़ें मैंने यूट्यूब पर खोजी, मुझे खुद नहीं मिला कि कैसे हम मोबाइल के ज़रिए भरें, क्योंकि मोबाइल के अगर उस फॉर्मेट में मैं कर रहा था तो काफ़ी दिक्कतें हो रही थी, teacher module में भर ही नहीं पा रहा था। तो फिर मैंने सोचा कि अच्छा खुद से प्रयास करूँ, ये दिक्कत आपको भी हो रही होगी, तो मैंने इसका फिर एक तरीका निकाला। तो मैं सोचा जो मैंने किया है अपने मोबाइल से वही तरीका आपको बता दूं, क्योंकि बाकी यूट्यूब पर जो भी वीडियोस हैं वो उन्होंने लैपटॉप के ज़रिए बताए हुए हैं। तो आइए जानें कि कैसे हम अपने udise plus teacher module या प्रोफाइल जो भी भरनी है उसे कैसे हम करेंगे। इसमें Udise plus में लॉगिन करने के पहले आपको इसको मैं टाइप कर दे रहा हूं ताकि आप भी जान लें कि इसमें udise plus G O V dot in UDISE profile. तो जैसे आप इस पर मैंने पहले से किया हुआ है तो आप पासवर्ड अपने बी आर सी से ले सकते हैं, जो भी आपका पासवर्ड हो, यूडाइस कोड आपको पता ही होगा। तो फिर ये देखिए सामने कैप्चा दिख रहा है, जो जैसे है कैप्चा भर लेंगे। अगर जीरो या ओ में प्रॉब्लम होगी तो इसको आप रिफ्रेश कर देंगे, वहाँ पे जो काला गोल घुमा के उसको आप रिफ्रेश करें। फिर मैंने देखिए लॉगिन कर लिया। लॉगिन करने के बाद ये देखिए खुल गया। इसके ज़रिए मैं कर रहा था तो हो ही नहीं पा रहा था। यहाँ देखिए टीचर का दिया है, उसके ऊपर प्रोफाइल एंड फैसिलिटी दी है, ऊपर वो डाउनलोड प्रीफिल्ड डीसीएफ कैसे भरना ये तरीका है, ठीक है। तो प्रोफाइल फैसिलिटी मैंने ऑलरेडी कर ली है तो उसको मैं रिकॉर्ड नहीं कर पाया, लेकिन ये टीचर वाला मैं सोचा इसमें मुझे दिक्कत आ रही थी तो इसको मैं आपको बता दूं। ऊपर सबसे देखिए तीन डॉट आपको दिख रहे होंगे, उसको आप जैसे आप क्लिक करेंगे देखिए ऑप्शंस खुल जाएगा। आपको ये डेस्कटॉप साइट देखिए दिया है, मतलब कंप्यूटर की तरह लैपटॉप की तरह आपका मोबाइल करने लगेगा। फिर से आपको लॉगिन करना होगा। ये लॉगिन वाली प्रॉब्लम कई बार आएगी और मुझे भी कई बार आई है, तो मैं कई चीज़ें बता नहीं पाए। यहाँ देख
फिर से देखिए लॉगिन का आया हुआ है, तो ये फिर से हम लॉगिन करते हैं, ठीक है। देखिए और ये कैप्चा सामने दिख रहा है, इसे हम कैप्चा को दोबारा भरेंगे और फिर हम लॉगिन करेंगे। तो कैप्चा देखिए इसमें ओ और जीरो वाला हमेशा दिक्कत होती है, तो मैं रिफ्रेश कर दे रहा हूँ, इसको मैं भर दे रहा हूँ four A eight seven eight F. तो इसको करते ही जैसे मैं लॉगिन करता हूँ, ये दोस्तों बार बार ये दिक्कत आ रही थी लॉगिन की और लॉगिन करना भी पड़ा है मुझे, तो मैं एक दो बार इस शॉर्ट्स तो मैं डिलीट कर दिया हूँ। ये देखिए सामने खुल गया, click to open teacher D C F to fill the data. तो जैसे हम इसको क्लिक करेंगे, ठीक है, तो वापस से ये देखिए फिर से हमें मांगेगा ये लॉगिन वाला। दोबारा लॉगिन के पश्चात दोस्तों ये देखिए आपका जो मेन हमारा है, click here to open teacher DCF खुल जाएगा। जैसे हम क्लिक करेंगे पूरा देखिए अब डाटा अब हमारे सामने आ गया है, ठीक है। यहाँ देखिए टोटल सात अध्यापक हैं और सातों का अभी इनकम्प्लीट डाटा है जो कि यहाँ शो कर रहा है। अभी मैं दिखाऊंगा आखिरी में कि देखिए पूरा कंप्लीट दिखेगा, तब जान लीजिएगा आपका ये जो टीचर प्रोफाइल है पूरा ये कंप्लीट हो गया है, तब आपकी Udise plus पे पूरी जो पेंडिंग कार्य हैं पूरे दिखाएंगे, ठीक है। देखिए रेगुलर टीचर जो मेरे विद्यालय पे हैं वो छः हैं, दिखा रहा है ये। नॉन रेगुलर टीचर एक हमारे यहाँ शिक्षा मित्र है, उनका दिखा रहा है।
ठीक है। और फिर देखिए टीचिंग स्टाफ इन पोजीशन है जो कि सात है कुल, सही है, और नॉन टीचिंग स्टाफ जीरो है, तो वो जीरो दिखा रहा है। एक चीज़ यहाँ बताना चाहेंगे, जैसे मैंने तो इंग्लिश में भर दिया, अगर किसी को अंग्रेजी में दिक्कत हो तो यहाँ से ये ऑप्शन करके इसको हिंदी में भी भर सकते हैं। तो इसको हम हिंदी में ऑप्शंस ले लेंगे इस तरीके से, सब चीज़ें फिर आपकी हिंदी में आ जाएंगी, ठीक है। तो मुझे बदलना नहीं है तो मैं इंग्लिश ही रहने दे रहा हूँ, ठीक है। फिर आपको यहाँ बताना चाहेंगे, देखिए ऊपर आपको दिख रहा होगा कि इसमें रिफ्रेश का ऑप्शन आ रहा है, ठीक है, और एक है लिस्ट ऑफ इनएक्टिव और डिलीटेड टीचर्स। तो ये पूरी लिस्ट हमें यहाँ पर दिख रही है जो नीचे है, तो इसी के जरिए हम देखेंगे। यहाँ से रिफ्रेश करेंगे तो जो भी हम डाटा भर देंगे और यहाँ पर कंप्लीट दिखाते जाएगा, ये इनकम्प्लीट जो भी स्टेटस है वो दिखाता
ये संख्या देखिए सात दिख रही है, टोटल सेवन, वहीं हमें टच कर देना है। जैसे हम टच करेंगे तो ये देखिए नया पेज एक खुल के आ जाएगा जिसमें टीचरों की पूरी जानकारी होगी, ठीक है। तो हल्का समय ये भी लेता है। तो देखिए अब ये ओपन होने जा रहा है। हर एक अध्यापक के तीन पॉइंट्स होते हैं। ये देखिए जर्नल प्रोफाइल है, अपॉइंटमेंट एंड टीचिंग है, फिर है ट्रेनिंग एंड अदर्स। ये सभी चीज़ें पूरी की पूरी फुलफिल होनी चाहिए, तभी जाके एक टीचर का पूरा कंप्लीट होगा। और यहाँ से व्यू और डिलीट भी ऑप्शन, अगर आपके यहाँ से अध्यापक चले गए हैं तो आप डिलीट वाले ऑप्शन से जाकर डिलीट भी कर सकते हैं। तो इससे आपका पूरा देखिए डिलीट हो जाएगा यहाँ से पूरा डाटा उस टीचर का, ठीक है। और इसके बाद देखिए जो इनकम्प्लीट है, कब मॉडिफाई किया, पूरी जानकारी आ रही है। ये सभी तीनों पॉइंट्स को जब तक हम नहीं भरेंगे तब तक वो टीचर का कंप्लीट नहीं होगा। तो आइए अब मैं बारी-बारी से सभी अध्यापकों का डाटा भर देता हूँ, ठीक है। इसके बाद आपको मैं दिखाता हूँ कि उसके बाद क्या होगा। अब देखिए अभी एक का मैंने किया था, फिर कुछ और किया, टोटल सात, इनकम्प्लीट छः दिखा रहा है। अब मैं क्या करूँगा कि जो रिफ्रेश का बटन है उसको मैं दबा दूंगा। तो जैसे रिफ्रेश का मैं दबाता हूँ, जो संख्या देखिए पहले छः दिखा रही थी, अब वो दिखा रही है पाँच। इसी तरह से आप बीच-बीच में भी देख सकते हैं कि ये कंप्लीट होता चला जाता है। वैसे ही अभी सभी अध्यापकों की हम डिटेल भर के चेक करके बताते हैं। वैसे ही देखिए बारी-बारी से जब आप सभी अध्यापकों को कर देंगे, अब कोई भी देखिए लाल इसमें नहीं आपको दिख रहा होगा।
अब पूरा मेरे स्कूल का जो डाटा है, पूरे टीचर्स का डाटा है, वो पूरा फुलफिल हो गया है। अब इसमें कोई भी कमी नहीं है। यहाँ देखिए ऊपर अगर हम जाते हैं इसी पेज में तो ऐड न्यू टीचर्स कर सकते हैं, डाउनलोड इसकी एक्सेल सीट कर सकते हैं, और स्कूल डैशबोर्ड पे हम जैसे क्लिक करेंगे, देखिए क्लिक मैंने किया तो वापस से ये देखिए पूरा खुल गया। ये देखिए अब पूरा दिखा रहा है कि सातों अध्यापकों कंप्लीट हो गया है और इनकम्प्लीट अभी रिफ्रेश जैसे मैं करूँगा, अभी देखिए इनकम्प्लीट पाँच दिखा रहा है ना, जैसे मैंने रिफ्रेश करूँगा देखिए इनकम्प्लीट अब जीरो हो गया, ठीक है। तो इस तरीके से जब हो जाए तो जान लीजिए आपका udise का जो काम है, टीचर अपडेशन का काम है, वो पूरा हो गया है। Thank you दोस्तों, thank you for watching my video.